हेलो यूट्यूब फैमिली, तो कैसे हो आप सब लोग? Welcome back to your channel LEARNWITHDEEPAK. So guys, यहाँ पर हम Indian Art&Culture जो कि Nitin singhania की बुक है उसका डिस्कशन कर रहे हैं पूरी बुक का। और यहाँ पर हम लोग चैप्टर टू का फर्स्ट पार्ट डाल चुके हैं, पार्ट वन जो कि Indian Paintings है। चैप्टर टू हम स्टार्ट कर चुके हैं प्रीवियस पार्ट में, Indian Paintings को स्टार्ट कर चुके हैं। म्यूरल पेंटिंग्स हमने कवर करा था जो वॉल पेंटिंग्स होती हैं। और ये UPSC और आईएएस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस। ठीक है गाइज, यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं UPSC इस बुक से। आप यहाँ पे ट्रेंड एनालिसिस हमने चैप्टर नंबर एकदम फर्स्ट, चैप्टर फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट में पढ़ कवर करा था ये। तो गाइज स्टार्ट करते हैं। This course is presented by me Deepak Yadav and one of the educator on Unacademy also. और गाइज आप यहाँ पर चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, नीचे सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, इस पर ज़रूर क्लिक कीजिए, इसको हिट करिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ हैं वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। So guys don't forget to subscribe the channel. उसके बाद हम बात करते हैं, अब यहाँ पर आप मुझसे मेरे सोशल मीडिया अकाउंट पे भी जुड़ सकते हैं ताकि आप मुझसे, अ, अपनी जो भी प्रॉब्लम्स है वो सारी सॉर्ट आउट कर सकें। इंस्टाग्राम अकाउंट मेरा Deepak underscore one triple zero four के नाम से है और फेसबुक अकाउंट Deepak Yadav के नाम से। गाइस चैनल अपना आपका ही समझो और बिंदास अपने कोई भी क्वेश्चंस आके आप यहाँ पर मेरे सोशल मीडिया अकाउंट पर आके पूछ सकते हो। उसके बाद अब स्टार्ट करते हैं, हमने जो लास्ट लेक्चर कवर करा था वो म्यूरल पेंटिंग्स पर छोड़ दिया था। म्यूरल पेंटिंग्स कौन सी होती हैं, यानी वॉल पे जो बनाई जाती हैं पेंटिंग्स, बहुत बड़ी बड़ी पेंटिंग्स बनाई जाती हैं, वो होती हैं म्यूरल पेंटिंग्स। अब यहाँ पे कवर करना है हमें अजंता केव पेंटिंग्स। अब ये पेंटिंग्स किस तरीके से बनाई जा रही थी, अजंता केव के बारे में हमने पढ़ा ही है, ट्वेंटी नाइन केव्स हैं, उसमें से कितनी चैत्याज है, कितनी विहाराज, यहाँ पे वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन में बताइए गाइज, क्योंकि ये बहुत बार हम ये चीज़ें कवर कर चुके हैं। अब यहाँ पे जो ये अजंता केव पेंटिंग्स है, ये one of the oldest surviving murals है, बहुत टाइम तक यहाँ सर्वाइव करा उसने। अजंता केव को यहाँ पे कार्व्ड करा गया था, यहाँ पे खोदा गया था fourteen century, fourth century AD में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ट्वेंटी नाइन केव्स है, जैसे मैंने आपको बताया, कार्व्ड गई है, हॉर्स शू शेप में यहाँ पर कार्व्ड करा गया है, ठीक है। उसके बाद जो वॉल्स हैं केव्स की, वो बोथ यानी म्यूराल्स और फ्रेस्को पेंटिंग्स दोनों को काम हुआ है वॉल्स पर। म्यूराल पेंटिंग आपको पता ही है, जो कि वॉल के ऊपर पेंटिंग्स बनाते हैं, दीवार के ऊपर बहुत विशाल पेंटिंग्स बनाई जाती हैं, वो होती हैं म्यूराल पेंटिंग्स। फ्रेस्को पेंटिंग्स यानी कि जो वेट प्लास्टर के ऊपर पेंट करा जाता है वो होती है हमारी फ्रेस्को पेंटिंग। यानी दोनों ही पेंटिंग अजंता केव्स में बनाई जाती थी। ये लोग टेम्परा स्टाइल का यूज़ करते थे, ठीक है, पिगमेंट्स यानी कलरिंग करने का यूज़ करते थे। और जो पेंटिंग्स होती थी वो किसका पोर्ट्रेट किस चीज़ की होती थी, ह्यूमन वैल्यूज सोशल फैब्रिक के ऊपर हुआ करती थी, ठीक है। उनके स्टाइल्स के ऊपर, कॉस्ट्यूम्स के ऊपर, ऑर्नामेंट्स किस तरीके के लोग उस टाइम का जो पीरियड चल रहा था तो किस कैसे लोग ऑर्नामेंट्स पहनते थे, किस तरीके के कॉस्ट्यूम्स पहनते थे, किस किस तरीके के स्टाइल से रहते थे, उन सब के ऊपर यहाँ पे पेंटिंग्स बनाई जाती थी।
जो इमोशंस हैं वो यहाँ पर एक्सप्रेस करे जा रहे हैं हैंड जेस्चर्स के थ्रू, ठीक है, ये चीज़ दिखाई जा रही है। और जो एक यूनिक फीचर है पेंटिंग का क्या है कि हर एक फीमेल की जो फिगर है पेंटिंग में, ठीक है, ध्यान से सुनना, हर एक फीमेल की जो फिगर है पेंटिंग में बनाई गई है उसका यूनिक हेयर स्टाइल, एक बहुत ही गजब का हेयर स्टाइल बनाया गया है, बहुत ही सही है, सबसे हटकर एक यूनिक हेयर स्टाइल बनाया गया है, आपको याद रखना है। इवन एनिमल्स और बर्ड्स भी यहाँ पर इमोशंस के थ्रू दिखाए गए हैं। कॉमन थीम जो है इन पेंटिंग्स का क्या है, वो जातक स्टोरीज से रिलेटेड यहाँ पर पेंटिंग्स बनाते हैं। अब जातक स्टोरीज क्या होती हैं, पहले हम बहुत बार कवर कर चुके हैं जातक स्टोरीज क्या होती हैं। जातक स्टोरीज यानी कि बुद्धा के पास्ट लाइफ से रिलेटेड स्टोरीज, ठीक है, जो बुद्धा के पास्ट लाइफ में जो हुआ है उन चीज़ से रिलेटेड, कैसे कैसे बुद्धा ने अपना पास्ट लाइफ जीवन, जो पास्ट पास्ट वाला जीवन है, ठीक है, उसे किस तरीके से व्यतीत करा है, उसके ऊपर पेंटिंग्स यहाँ पर बनाई जाती हैं, ठीक है, बनाई जा रही थी अजंता केव पेंटिंग्स में। और ये लोग डेकोरेटिव पैटर्न्स का यूज़ करते थे, फ्लोरा और फौना यानी फूल पत्तियों का भी खूब बिंदास तरीके से ये लोग यूज़ करते थे। ये हमारे पास एक गौतम बुद्धा की पेंटिंग है जो कि म्यूराल ऑफ पद्मपनी कहते हैं, जो कि अजंता केव्स में यहाँ पर ये भी एक्सकेवेट यानी फाउंड करी गई है। अब उसके बाद बात करते हैं आउटलाइन जो है फिगर की, ठीक है। अब फिगर की जो आउटलाइन हुआ करती थी वो रेड ऑकर कलर से हुआ हुआ करती थी। अब रेड ऑकर कलर यानी गेरुआ कलर, और ये कलर मैं आपको चैप्टर नंबर यहाँ पे टू के पार्ट वन में दिखा चुका हूँ, ठीक है। ब्राउन, डीप और रेड कलर का कॉन्टूर्स हुआ करता था, यानी कि जो आउटलाइन बनाते थे फिगर की वो रेड ऑकरे कलर से बनाई जाती थी। अब जो इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स अजंता पेंटिंग्स, एक पद्मापनी पेंटिंग तो हमने देख ली वो गौतम बुद्धा की, उसके अलावा जो एक इम्पोर्ट और बहुत सारी इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स अजंता पेंट अजंता केव्स में वो हैं, उनके कुछ पेंटिंग्स के बारे में यहाँ पर बात करी गई है, जो कि सीन्स फ्रॉम जातक स्टोरीज हमने पढ़ लिया, जो जातक स्टोरीज यानी कि पास्ट लाइफ ऑफ बुद्धा, बुद्धा ने अपना जीवन कैसा व्यतीत करा है उसके ऊपर पेंटिंग्स बनाई जाती थी, ठीक। दूसरा फेमस पेंटिंग क्या थी, पेंटिंग्स ऑफ वेरियस बोधिसत्वास, ठीक है, बोधिसत्वास की यहाँ पे पेंटिंग्स बनाते थे जो कि त्रिभंगा पोज में, ठीक है, त्रिभंगा पोज में वहाँ पे पेंटिंग्स बनाई जाती थी, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों को पेंटिंग मिली है त्रिभंगा पोज में, किनकी, वेरियस बोधिसत्वास की, जो कि केव नंबर वन में मिली है। अब त्रिभंगा पोज हम हमने एक जगह और यूज़ करा था, कहाँ पर, एक स्कल्पचर है, ब्रॉन्ज स्कल्पचर। अब आपको नाम याद हो गया होगा, वीडियो को पॉज करो और नीचे कमेंट सेक्शन में डालो कि कौन सा ब्रॉन्ज स्कल्पचर है जो कि त्रिभंगा पोज में है। ये हमने पढ़ा था चैप्टर नंबर वन में, इंडस वैली सिविलाइजेशन में। उसके बाद हमें थर्ड इंपॉर्टेंट पेंटिंग है अजंता की, वो है डाइंग प्रिंसेस, जो कि केव नंबर सिक्सटीन में मिली है। और फोर्थ पेंटिंग जो है वो सीन ऑफ शिबी जातक की यहाँ पर सीन दिखाया गया है, जहाँ पे पेंटिंग के अंदर दिखाया गया है कि किंग शिबी जो महाराजा शिबी हैं उन वो अपना अपना फ्लैश, ठीक है, अपना फ्लैश यहाँ पर, ठीक है, ऑफर कर रहे हैं एक कबूतर को बचाने के लिए। उसके बाद सीन ऑफ मतरी पोशाक जातक, पोशाक जातक, यहाँ पर इससे रिलेटेड ये हमारी इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स हो गई अजंता की, इसको पढ़ लिया हमने। अब बात करते हैं एलोरा केव पेंटिंग्स की। अजंता केव पेंटिंग्स हमने पढ़ लिया, म्यूरल पेंटिंग्स पढ़ लिया। अब एलोरा केव पेंटिंग्स यहाँ पर किस तरीके की हम लोगों को पेंटिंग्स मिली हैं एलोरा केव्स में।
अब यहाँ पर एलोरा केव्स जो हैं उनमें से सिर्फ और सिर्फ पाँच केव्स में, पाँच गुफाओं में हम लोगों को म्यूरल पेंटिंग्स मिली हैं। म्यूरल पेंटिंग्स बार बार बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि बहुत जगह मेंशन हो रही है म्यूरल पेंटिंग्स। तो म्यूरल पेंटिंग्स कौन सी होती है? जो वॉल के ऊपर बनाई जाती है। और कैलाश टेंपल तक ये पेंटिंग्स लिमिट हो गई थी, ठीक। उसके बाद जो ये पेंटिंग्स हैं ये ती, तीनों रिलीजन से रिलेटेड बनाई जाती थी। बुद्धिज्म, जैनिज्म, हिंदुइज्म, तीनों ही रिलीजन के यहाँ पर ये जो है इस तरीके की पेंटिंग्स बनाते थे। और कुछ प्रोमिनेंट एलोरा के पेंटिंग्स हैं, वो कौन कौन सी हैं? इमेजेस ऑफ गॉडेस लक्ष्मी और लॉर्ड विष्णु। लक्ष्मी जी की और विष्णु जी की यहाँ पे पेंटिंग है जो कि प्रोमिनेंट प्रसिद्ध पेंटिंग कही जा रही है एलोरा के पेंटिंग्स की। सेकेंड प्रोमिनेंट पेंटिंग है images of Lord Shiva with his followers, यानी शिव जी, शिव भगवान की यहाँ पे फोटो है, इमेज है जो कि उनके फॉलोअर्स के साथ। उसके बाद ब्यूटीफुल और ग्रेशियस अप्सरास की यहाँ पर पेंटिंग हमने देखी है। ब्यूटीफुल, सुंदर और दयालु यहाँ पे अप्सरास की हमने यहाँ पे इमेजेस देखी हैं। उसके बाद एलोरा के पेंटिंग्स कुछ इस तरीके से बनाई जाती थी। अब आ जाते हैं बाघ केव पेंटिंग्स के ऊपर, ठीक। अजंता केव पढ़ लिया, एलोरा केव पढ़ लिया, अब आया बाघ केव पेंटिंग्स। गाइज यहाँ पे मैंने इस तरीके से कंटेंट तैयार करा है कि आपको बुक की भी नीड नहीं होगी। सच्ची कह रहा हूँ, अभी आप बुक देखोगे Nitin singhania की तो आप कहोगे हाँ ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कवर कर दी हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे लेक्चर को देखते देखते साथ ही साथ आपको हैंड टू हैंड नोट्स बनाते हुए चलना है। जितने ज़्यादा आप नोट्स बना के रखोगे उतना ज़्यादा आप मल्टीपल टाइम रिविजन्स कर सकोगे बाद में, और आपको बहुत ईजिली जल्दी जल्दी आपका रिवीजन हो जाया करेगा। So guys don't forget to make the notes from this lecture, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर बाघ के पेंटिंग्स के बारे में बात करते हैं अब। तो बाघ के पेंटिंग्स जो है वो रिप्रेजेंट करती है अजंता स्कूल को, ठीक है। बाघ केव जो कि मध्य प्रदेश में है, और यहाँ पर इनका वर्क जो है, जो ये बाघ के पेंटिंग्स ज़्यादातर अजंता केव्स की तरह ही काम करता था, यानी कि अजंता केव की जैसे अजंता केव्स में पेंटिंग्स बनाई जा रही थी, सेम टू सेम यहाँ पे बाघ केव पेंटिंग, बाघ केव पेंटिंग्स में भी था, ठीक है। उनका डिज़ाइन, एग्जीक्यूशन, डेकोरेशन बिल्कुल सेम था, लेकिन डिफरेंस क्या था कि जो फिगर्स हैं बाघ के पेंटिंग्स में वो बहुत ज़्यादा टाइटली मॉडल करी गई हैं, उनमें जो आउटलाइन है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बना हुआ है, और मोर अर्थली और ह्यूमन यहाँ पे पेंटिंग ये जो है इन सब चीज़ों से रिलेटेड होती है, ठीक है। बाघ के पेंटिंग का बस इतना सा डिफरेंस है। केव नंबर फोर, जो केव नंबर फोर, ठीक है, जो कि रंग महल कहते हैं हम लोग, यहाँ पर ब्यूटीफुल म्यूराल्स हैं यहाँ पर वॉल्स के ऊपर, ठीक है, जो कि ब्यूटीफुल म्यूराल्स यानी ब्यूटीफुल पेंटिंग्स हैं वॉल्स के ऊपर केव नंबर फोर में, जो रंग महल केव है। और क्या दिखाती है, बुद्धिस्ट और जातक टेल्स। जातक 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 पढ़ते पढ़ते हम लोग अब याद हो गया होगा जातक स्टोरीज या जातक टेल्स क्या होती हैं, यानी कि बुद्धा के पास्ट लाइफ से रिलेटेड यहाँ पे कि बुद्धा ने अपना जीवन कैसे व्यतीत करा, उसके ऊपर यहाँ पर सीन्स बनाए जाते हैं। बाघ के पेंटिंग्स कुछ इस तरीके से हमारी बनाई जाती थी।
अब आ जाता है हम लोग मिनिएचर पेंटिंग्स के ऊपर। मिनिएचर पेंटिंग्स नाम से ही पता चल गया आपको, मिनी यानी छोटी छोटी पेंटिंग्स। अभी तक क्या बन रही थी? म्यूराल पेंटिंग्स, यानी वॉल्स के ऊपर बहुत बड़ी बड़ी पेंटिंग्स बनाई जा रही थी। अब मिनिएचर पेंटिंग्स यानी छोटी छोटी पेंटिंग्स बनाई जाएंगी, यानी के लिए, यानी कि बुक्स के लिए, एल्बम्स के लिए, मैन्यूस्क्रिप्ट्स के लिए, यहाँ पर इस तरीके के लिए पेंटिंग्स, बहुत छोटी छोटी पेंटिंग्स बनाई जाएंगी। तो जो वर्ड मिनिएचर है डिराइव करा गया है लैटिन वर्ड से मिनिमम, जिसका मतलब है red lead paint. Red colour से यहाँ पे पेंटिंग बनाई जाएंगी। और जो पेंट है वो यूज़ करते हैं ये लोग, जो पेंट यूज़ करा गया है इन, इनके द्वारा जो इल्यूमिनेटेड स्क्रिप्ट्स में, ठीक है, वो कौन सा है? Red lead paint. During the Renaissance period, Renaissance period यानी जब हम लोग वहाँ पर पहले बहुत टाइम पहले पुनर्जागरण काल जिसे कहते हैं, वो हमारा टाइम पीरियड, उसे हम रिनाइसेंस पीरियड कहते हैं। तो अब भी बात करते हैं हम लोग मिनिएचर की। जो मिनिएचर होती हैं वो स्मॉल और डिटेल्ड पेंटिंग्स होती हैं। मिनिएचर हमें पता चली गया नेम से ही, यानी कि छोटी छोटी पेंटिंग्स। जो टेक्निक्स होती हैं मिनिएचर पेंटिंग, अब मैं मिनिएचर पेंटिंग बनाने की कुछ टेक्निक्स होती हैं। जो पेंटिंग होती हैं वो 25 स्क्वायर इंच से बड़ी नहीं हो सकती, 25 स्क्वायर इंच से यहाँ पे पेंटिंग्स बड़ी नहीं हो सकती। और जो इन पेंटिंग का सब्जेक्ट होता है, यानी कि जो पेंटिंग का मैटर होता है, मेन मैटर, वो वहाँ पर 25 स्क्वायर में से भी जो वन सिक्स्थ है वो सिर्फ पेंटिंग का साइज होगा, बाकी यहाँ पे नहीं बना सकते। यानी कि वन सिक्स्थ जो है वो एक्चुअल साइज है पेंटिंग का। आप हिसाब लगा सकते हो आपकी मिनिएचर पेंटिंग कितनी छोटी होती है। इल्यूमिनेटेड स्क्रिप्ट्स, यहाँ पे स्क्रिप्ट्स के लिए कुछ ऐसी पेंटिंग्स बनाई जा रही थी। उसके बाद मिनिएचर पेंटिंग्स, खूब खूबसूरत पेंटिंग्स इस तरीके से यहाँ पे बनाई जा रही थी। यही ऐसी छोटी छोटी पेंटिंग्स बनाते थे वो लोग, उसे ही कहते हैं हम लोग मिनिएचर पेंटिंग्स। अब यहाँ पे एग्जाम्पल है एक, यानी एक एडल्ट का हेड कितना है, कितना बड़ा होता है। मान लीजिए आपको सपोज करना है एक एडल्ट का हेड है नाइन इंचेस का, लेकिन उसे जब हम मिनिएचर पेंटिंग में बनाएंगे तो हम उसे 1.5 इंचेस से बड़ा नहीं बना सकते, ठीक है, जिससे आपको पता चल ही होगा, यानी पेंटिंग बड़ी छोटी है, हेड है इतना और बनाना इतना है, यानी पेंट मिनिएचर पेंटिंग्स बहुत छोटी छोटी होती हैं, ठीक। अब ज़्यादातर जो इंडियन मिनिएचर पेंटिंग्स हैं जो उसमें ह्यूमन फिगरिन हुआ करती थी, ठीक है, ह्यूमन की जो फिगरिन, ह्यूमन की फिगर्स बनाई बनाया करते थे उसमें मिनिएचर पेंटिंग में, वो साइड प्रोफाइल दिखाते थे। साइड प्रोफाइल यानी कि साइड से दिखाते थे, ठीक है। ये हो गई नोज, ये हो गया मुंह, और ये अच्छी नहीं बनी है फिलहाल। देखिए साइड से यहाँ पर ये लोग पेंटिंग को दिखाते थे, साइड प्रोफाइल, ठीक है। उसमें बल्जिंग आइज यानी बड़ी बड़ी बल्जिंग आइज दिखाते थे और पॉइंटेड नोज दिखाते थे और एक स्लिम वे, स्लिम लगाना बोले यानी कि पतली सी कमर दिखाते थे, ठीक है, पेंटिंग्स में होती थी। राजस्थानी जो मिनिएचर पेंटिंग्स हुआ करती थी उसमें जो कैरेक्टर का स्किन कलर होता है वो होता है ब्राउन कलर, ठीक है, सांवले लोग दिखाते हैं, लेकिन मुगल पेंटर्स गोरे गोरे फेयरर कलर दिखाते हैं, ठीक है, पेंटिंग्स में अपनी जो कलर है वहाँ पे वो लॉर्ड कृष्णा के लिए ब्लू कलर यूज़ करा गया है। और वुमेन की जो फिगर है, विमेन की फिगर, उसमें उनके बालों को बहुत लंबा लंबा बनाया गया था, बहुत लंबे बाल, लॉन्ग हेयर बनाए गए थे। और जो कलर आंखों के आंखों के और बालों के जो कलर बनाए गए थे वो कलर ब्लैक कलर था, ठीक है, बहुत जनरली ब्लैक कलर यूज़ करते थे वो आंखों और बालों के लिए।
अब आते हैं विमेन की बात कर ली हमने, मेन की बात करें तो मेन को वो लोग ज़्यादातर ट्रेडिशनल क्लोथ्स पहनाते थे पेंटिंग्स के अंदर और टर्बन पगड़ी वगैरह उनके हेड पर बनाई जाती थी। अब बात करते हैं हम लोग अर्ली मिनिएचर की। मिनिएचर पेंटिंग पढ़ ली, अब अर्ली मिनिएचर पढ़ते हैं। तो ये जो अर्ली मिनिएचर पेंटिंग है ये ज़्यादातर बुक्स, एल्बम्स, पेरिशेबल मटेरियल कौन सा होता है जो ज़्यादा उसकी लाइफ ना हो, तो पेरिशेबल मटेरियल यानी कि पेपर, पाम लीव्स, क्लॉथ, इन सब के ऊपर अर्ली मिनिएचर पेंटिंग बनाई जाती थी। जो टाइम पीरियड था अर्ली मिनिएचर पेंटिंग बनाने का वो था एट्थ से लेके एट्थ और ट्वेल्थ सेंचुरीज। और ये जो पेंटिंग इस टाइप की जो पेंटिंग्स होती थी ये एट्रीब्यूट करती थी ईस्टर्न और वेस्टर्न रीजन्स, ठीक है। ये विशेषता बताती किसकी, ईस्टर्न और वेस्टर्न रीजन्स की। और जो अर्ली मिनिएचर के अंडर में टू प्रोमिनेंट स्कूल्स हैं वो हैं Pala school of art, Apabhramsha school of art. अब इन दोनों को डिस्कस करते हैं, ये हो जाते हैं हमारे लिए इंपॉर्टेंट दो स्कूल्स। अर्ली मिनिएचर पेंटिंग इस तरीके से बनाई जाती थी, बुक्स के लिए, एल्बम्स के लिए, क्लॉथ्स पर, पेपर पर, पाम लीफ पर इस बनाई जाती थी, पेरिशेबल मटेरियल पे बनाई जाती थी, तो ये छोटी छोटी पेंटिंग्स को बनाते थे। पाला स्कूल ऑफ आर्ट की बात करें तो ये स्कूल फ्लोरिश हुआ ड्यूरिंग 750 से लेकर 1150 एडी में, यहाँ पर ये बढ़ता गया स्कूल, ठीक है, राइज होता रहा। अब जो ये पेंटिंग्स हैं जनरली यहाँ पर मैन्यूस्क्रिप्ट्स में हम लोगों ने देखी हैं और पाम लीफ या वेलम पेपर पे बनाते हैं पेड़, ठीक है, पत्ती के ऊपर या फिर वेलम पेपर। वेलम पेपर कौन सा होता है, ये ट्रेसिंग पेपर जिसे कहते हैं ना, आर पार दिखाई देता है, ट्रांसपेरेंट पेपर, उसके ऊपर ये लोग पेंटिंग्स बना देते हैं। और जो पेंटिंग्स हैं वो कैरेक्टराइज कर, यानी कि किस तरीके से बनाते थे, sinuous line, subdued tones of the background imaginary का यूज करते थे। अब यहाँ पे आप कंफ्यूज हो गए होंगे कि साइनस लाइन क्या होती है। साइनस लाइन यानी कि पहले तो सबड्यूड टोन, यानी जो बैकग्राउंड होता था पेंटिंग्स का वो सबड्यूड टोन्स यानी कि सादा फीका बैकग्राउंड हुआ करता था, और जो साइनस लाइन से वो कैरेक्टर्स बनाते थे। साइनस लाइन यानी लहरदार लाइनों से वो लोग कैरेक्टर्स को ड्रॉ करते थे फीके बैकग्राउंड के ऊपर। और जो पेंटिंग्स होती थी वो ज़्यादातर सिंगल फिगर बनाते थे, यानी एक ही आदमी या एक औरत की यहाँ पे पेंटिंग बनाते थे। और जो ग्रुप्स होते थे वो बहुत ही कम वहाँ पर हम लोगों ने देखे हैं under Pala school of art. Pala school of art में ऐसी वाली पेंटिंग्स बहुत ज़्यादा फेमस हुई जहाँ पे यहाँ पे लिखा गया है, और यहाँ पे मैन्यूस्क्रिप्ट जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पर पाला स्कूल ऑफ आर्ट में फेमस हुए। उसके बाद जो हमारा सेकंड प्रोमिनेंट स्कूल है पाला स्कूल आर्ट का, वो है हमारा अपभ्रंशा स्कूल ऑफ आर्ट, ठीक। अपभ्रंशा स्कूल ऑफ आर्ट, अब जो ये स्कूल है ये कहाँ, कब ओरिजिन, कहाँ ओरिजिन हुआ, गुजरात मेवाड़ रीजन में, राजस्थान में। इसका टाइम पीरियड 11 टू 15 सेंचुरी था। और जो ज़्यादातर पेंटिंग्स में थीम्स हुआ करती थी वो जैन से रिलेटेड, यानी कि अब यहाँ दोनों चीज़ें गायब हो गई, हिंदुइज्म बुद्धिज्म गायब हो गए, जैन से रिलेटेड ये लोग पेंटिंग्स को बनाते थे। कौन, अपभ्रंशा स्कूल ऑफ आर्ट। और ये कंसेप्ट लेकर आए गीता गोविंद का, सेकुलर लव का इस पेंटिंग्स में। और यहाँ पर ये जैन आइकोनोग्राफी यानी कि जैन, यहाँ पे जैन चित्रण के थ्रू यहाँ पर ये डोमिनेट करी गई, ठीक है, पेंटिंग्स, यानी जैन का ही वहाँ पे ज़्यादातर पेंटिंग, जैन के ऊपर ही पेंटिंग्स बना रहे थे। इन्होंने कोई अपना डिफरेंट स्टाइल डेवलप नहीं किया था, लेकिन ये जो म्यूरल पेंटिंग्स में जो डिज़ाइन बनाए जा रहे थे वही बना, वही उसी टाइप के डिज़ाइन बना रहे थे। लेकिन हमने पढ़ा ये छोटी पेंटिंग्स होती हैं तो ये रिड्यूस डायमेंशन में छोटी पेंटिंग्स बनाते थे, ठीक।
अब जो ये कलर्स यूज़ करते थे पेंटिंग्स में, वो सिंबॉलिक मीनिंग के तौर पे यूज़ करते थे। ज़्यादातर ये लोग रेड, येलो और ऑकरे कलर का यूज़ करते थे। फिर बाद में ये लोग ब्राइट और गोल्ड कलर्स यूज़ करने लगे ताकि हमारी पेंटिंग चमचमाती हुई दिख-, दिखने लगे। <laughs> फिर उसके बाद जो फीचर्स, इसमें जो ह्यूमन फिगर के फीचर्स हैं, ठीक है, यानी कि अब यहाँ पर ये हमारे पास पेंटिंग आ गई हमारी अपभ्रंश स्कूल ऑफ आर्ट की। अब जो इसमें फिगर है, इसके जो फीचर्स हैं वो क्या दर्शाते हैं, उनकी बल्जिंग आइज यानी कि फिश की शेप में आइज बनाते थे, पॉइंटेड नोज बनाते हैं, डबल चिन बनाते हैं, ठीक है, ये, ये सारी चीज़ें पेंटिंग में बनाते थे। और जो मोस्ट फेमस एग्जाम्पल है हमारे पास इन पेंटिंग्स का अपभ्रंश स्कूल ऑफ आर्ट का, वो है हमारी कल्पसूत्रा और कलकचर्या कथा है। वहाँ पर पेंटिंग्स जो बनाई गई हैं वो मोस्ट फेमस एग्जाम्पल हैं जो कि फिफ्टीन सेंचुरी में बनाई गई हैं, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे होता है हमारा आज का लेक्चर खत्म। मिलेंगे आप लोगों से हम नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि हमारा होने वाला है miniature art during Delhi Sultanate. Delhi Sultanate का हमें, यानी कि दिल्ली सल्तनत आया, मुगल आए, फिर उसके बाद मुगल में बाबर, अकबर, जहांगीर, इन सबने किस तरह की पेंटिंग्स बनवाई, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। तो गाइज आज के लिए बस हो गया। आपने अभी तक चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाली वीडियोस आप तक तभी आएंगे जब आप सब्सक्राइब कर लोगे चैनल को। तो गाइस सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आपको अगर प्रॉब्लम्स होती है तो आप मेरे सोशल मीडिया अकाउंट पे चले जाइए। मैंने आपको अभी पहले भी यहाँ पर, अ, जो स्टार्टिंग में सोशल मीडिया अकाउंट दिया है, Deepak underscore one triple zero four Instagram account है, वहाँ पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स पूछ सकते हैं और लाइव इंटरेक्शन पर्सनली कॉन्टैक्ट होके यहाँ पर कॉन्टैक्ट करके आप बिल्कुल वहाँ पर अपनी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। सो गाइज आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं आप लोगों से हम नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।